नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। प्रहार में आज बात करेंगे, योगी ने भेदा अखिलेश का किला, राज्यसभा चुनाव में हो गया खेला। आज हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की, जहां राज्यसभा चुनाव के मतदान इस वक्त चल रहे हैं, जहां अखिलेश के साथ खेला हो गया है। उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव में जमकर क्रॉस वोटिंग हो रही है। बीजेपी ने ऐसा प्लान बनाया कि अखिलेश चारों खाने चित हो गए हैं। यूपी की 10 सीटों पर जब बीजेपी ने अपना आठवां कैंडिडेट उतारा, तभी से यह तो क्लियर हो गया था कि बीजेपी सभी 8 उम्मीदवारों को दिल्ली पहुंचाने का प्लान फाइनल कर चुकी है। अखिलेश की पार्टी में दरार आज साफ नजर आ रही है। रायबरेली की ऊंचाहार सीट से समाजवादी पार्टी के विधायक मनोज पांडे ने सचेतक पद से इस्तीफा दे दिया। अभय सिंह, राकेश पांडे, राकेश प्रताप सिंह, अखिलेश की पार्टी में बागियों की लिस्ट लंबी होती जा रही है। समाजवादी पार्टी के कितने विधायकों ने क्रॉस वोटिंग से पूरा खेला बिगाड़ दिया और क्या akhilesh yadav के तीसरे कैंडिडेट चुनाव हार रहे हैं, ये वो सवाल हैं जो यूपी से आ रही तस्वीरों को लेकर खड़े होते हैं। राज्यसभा चुनाव की वोटिंग जारी है और इस बीच akhilesh yadav को एक बड़ा झटका लगा। रायबरेली के ऊंचाहार सीट से एसपी विधायक मनोज पांडे इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। मनोज पांडे एसपी के मुख्य सचेतक पद से पहले ही इस्तीफा दे सकते, दे चुके हैं। मनोज पांडे ने आज cm yogi से फोन पर बात भी की है। ऐसा कहा जा रहा है कि अब वो बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं। बीजेपी मनोज पांडे को रायबरेली से उम्मीदवार बना सकती है, यानी इंडी गठबंधन को डबल झटका लग सकता है। पहला राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग और दूसरा लोकसभा में रायबरेली सीट पर नुकसान, क्योंकि फिलहाल मनोज पांडे रायबरेली की ऊंचाहार विधानसभा सीट से विधायक हैं। मनोज पांडे एक बड़े ब्राह्मण चेहरे के तौर पर समाजवादी पार्टी में रहे हैं, एक कद्दावर नेता रहे हैं समाजवादी पार्टी में, और अब उनका मुख्य सचेतक पद से इस्तीफा देना इस तरफ इशारा कर रहा है कि एक झटका मनोज पांडे के रूप में akhilesh yadav को लग रहा है। अब मनोज पांडे भारतीय जनता पार्टी के साथ जा सकते हैं और बीजेपी उन्हें रायबरेली से उम्मीदवार बना सकती है। अब सचेतक कक्ष से मनोज पांडे की नेम प्लेट हटा, हटा दी गई है। अखिलेश के निर्देश के बाद ये नेम प्लेट हटाई गई है। सचेतक कक्ष से मनोज पांडे की नेम प्लेट हटा, हटा दी गई है। तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। मुख्य सचेतक पद से मनोज पांडे ने वोटिंग शुरू होने से ठीक पहले इस्तीफा दिया। वो जब वोटिंग करने के लिए सदन के अंदर पहुंचे उस वक्त भी खामोश रहे। उनसे सवाल पूछा गया कि आप किस तरफ वोट करेंगे, तो वो कुछ बोले नहीं। और अब उनका जो कक्ष था जहां पर उनकी नेम प्लेट थी, उस कक्ष से अब वो नेम प्लेट हटा दी गई है और ऐसा akhilesh yadav के निर्देश पर हुआ है। देखिए, akhilesh yadav बार बार ये कह रहे हैं कि जो लोग डर गए हैं या जिन्हें बड़ा ऑफर मिला है वो लोग भारतीय जनता पार्टी के पाले में जा रहे हैं। और इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बता दें, समाजवादी पार्टी में एक और विधायक टूटा है। विधायक हाकिम चंद बिंद का बीजेपी को समर्थन। हंडिया सीट से विधायक हैं हाकिम चंद बिंद और ये भी अब भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, यानी कि जबरदस्त क्रॉस वोटिंग हो रही है। और इस क्रॉस वोटिंग में सबसे ज्यादा जो नुकसान हो रहा है वो नुकसान हो रहा है समाजवादी पार्टी को, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो विधायक हैं वो उनके साथ हैं और ऐसे में समाजवादी पार्टी के जो विधायक हैं वो खेला करते हुए नजर आ रहे हैं। मेरे दो सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, विशाल प्रताप सिंह लखनऊ से हैं और देवेंद्र पाराशर पॉलिटिकल एडिटर दिल्ली से हमारे साथ जुड़ गए। विशाल, सबसे पहले आपके पास आऊंगी, अभी तक कितनी संख्या हो चुकी है या कितने विधायकों ने क्रॉस वोटिंग कर दी है समाजवादी पार्टी के खेमे की तरफ से, क्या जानकारी आपके पास?
देखिए, हमारे पास जो कंफर्म जानकारी है प्राची, उसके मुताबिक आठ ऐसे विधायक हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को समर्थन कर दिया है और एक विधायक अभी ऐसे हैं जिनके बारे में बताया जा रहा है कि अमेठी सीट से महाराजी प्रजापति, जो कि फिलहाल अभी तक नहीं पहुंची हैं वोट डालने के लिए, यानी कि ये भी मान लिया जाता है कि समाजवादी पार्टी को ये वोट नहीं मिल रहा और ये बीजेपी को फायदा हो रहा है। इसके अलावा पल्लवी पटेल की बात कर लिया जाए तो akhilesh yadav के साथ आज उनकी फोन पर तीखी नोकझोंक हुई है और पल्लवी पटेल भी टेक्निकली तौर पर समाजवादी पार्टी की विधायक है और ये वोट भी अभी समाजवादी पार्टी को नहीं गया है, यानी कि मतलब जो है वो बिल्कुल साफ है। आठ की संख्या हम लोगों ने कल IndiaTV पर अपने दर्शकों को रात में ही बता दी थी और वो आठ की संख्या पूरी हो चुकी है जिन लोगों ने क्रॉस वोटिंग की है या जो अब तक सदन में नहीं आए हैं, और उनके बारे में जानकारी यही है कि वो सदन में नहीं आएंगे, उनको वोट नहीं करना है समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट को। और अब से कुछ देर पहले प्रयागराज की हंडिया सीट है, हाकिम चंद बिंद जो कि विधायक हैं समाजवादी पार्टी के, उन्होंने भी भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को अपना समर्थन कर दिया है, यानी कि बीजेपी को वोट कर दिया है, यानी कि एक वोट और क्रॉस वोट हो गया है। तो समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav जो कह रहे थे लगातार कि पीडीए को मजबूत करना है, तो अभी जो लेटेस्ट जानकारी आई है, इंफॉर्मेशन आई है, उससे उनके पीडीए फॉर्मूले को ही झटका लग रहा है प्राची, क्योंकि हाकिम चंद बिंद पिछड़े समाज से आते हैं और पिछड़े समाज से आने के बाद अगर वो जाकर के बीजेपी को समर्थन कर रहे हैं तो निश्चित तौर पर यह झटका समाजवादी पार्टी के लिए है, मोराल के तौर पर है, परसेप्शन के तौर पर है। और ये मान के चल रही थी समाजवादी पार्टी कि उसके तीन कैंडिडेट राज्यसभा के लिए चले जाएंगे, लेकिन ये बिल्कुल साफ हो चुका है कि बीजेपी अपने आठों कैंडिडेट को राज्यसभा भेजने में सफल हो जाएगी और समाजवादी पार्टी।
बिल्कुल, देखिए जिस वक्त आठवां कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी ने उतारा संजय सेठ के रूप में, उसी वक्त ये खेला होने की संभावनाएं विशाल जताई जा रही थी और ये खेला इस वक्त सदन के अंदर हो भी रहा है। देवेंद्र, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की जो रणनीति है वो तो साफ नजर आ रही है कि किसी भी सूरत हाल में अपने आठों कैंडिडेट को जिताकर दिल्ली भेजना है, लेकिन इन सबके बीच बैकफुट पर है akhilesh yadav, जो कॉन्फिडेंट थे अपने पीडीए को लेकर, लेकिन उनके ही विधायकों ने उनके साथ खेला कर दिया है।
और कॉन्फिडेंस सिर्फ बयानों की बात थी प्राची, अन्यथा उनको भी बखूबी एहसास रहा होगा और वो एहसास इस लिहाज से भी रहा होगा कि वो कोई होमवर्क करते भी नजर नहीं आए। akhilesh yadav की अगर विधायकों की बात करें तो जितने विधायक आपको क्रॉस वोटिंग करते हुए नजर आ रहे हैं या जो इन्फॉर्मेशन अभी तक सामने आई, इससे दोगुना से तीन गुना ज़्यादा टूटने के लिए तैयार थे, उन्हें कोई तोड़ने वाला नहीं था क्योंकि उनकी ज़रूरत नहीं थी। अन्यथा akhilesh yadav की तरफ से अपने विधायकों को, अपने लोगों को एकजुट रखना, उनसे कम्युनिकेशन करना, ये सारी चीज़ें हमारे सोर्सेज बता रहे हैं कि बिल्कुल भी नहीं हुआ। और बहुत सारे विधायक akhilesh yadav की कार्यशैली को लेकर बहुत खुश नहीं है। वो तो इस इंतज़ार में थे, हमें ये तक बताया गया कि दो दर्जन तकरीबन विधायक इस इंतज़ार में थे कि उनको सत्ता पक्ष की तरफ से अगर अप्रोच किया जाए तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे और बदले में उनको चाहिए था कि अगले विधानसभा चुनाव में उनको फिर से टिकट दे दिया जाए। दूसरी तरफ बीजेपी की बात करें तो बीजेपी ने पहले दिन से यह तय कर लिया था आठों कैंडिडेट देने के बाद कि सेकंड प्रेफरेंस में जाने की नौबत नहीं आनी चाहिए, फर्स्ट प्रेफरेंस में ही आपको आठों सीट निकाल लेनी है, इतने वोट आ जाने चाहिए। बीजेपी ने अपना जो हाउस मैनेजमेंट किया अपने विधायकों के साथ साथ जो सहयोगी दल है या फिर जहां से आपको क्रॉस वोटिंग कराने को लेकर जो बातचीत चल रही थी उसके लिए एक विधायक पर दो दो विधायकों की तैनाती की गई थी और वो लगातार कम्युनिकेशन कर रहे थे, day to day, hour to hour कहें, डे टू डे ना कहें, आवर टू आवर लेवल पे कम्युनिकेशन कर रहे थे। कभी भी उनका फ़ोन बंद नहीं होता था उन विधायकों को, इस लिहाज से वो संपर्क में रहते थे। बीच में जब जब कोई इन्फॉर्मेशन आती थी कि वो विधायक शायद पाला बदल सकते हैं, जैसे आ, सहयोगी आरएलडी की बात करें तो इस तरह के विधायकों को उनसे लगातार संपर्क किया जाता रहा, समाजवादी पार्टी के विधायकों से संपर्क किया जाता रहा और टॉप लेवल पर सुरेश खन्ना और खुद मुख्यमंत्री yogi adityanath, इन दोनों लोगों ने मॉनिटरिंग की है।
जी। जी। यानी एक तरफ जबरदस्त तैयारी थी देवेंद्र भारतीय जनता पार्टी की, तो वहीं दूसरी तरफ akhilesh yadav अपने विधायकों का मैनेजमेंट नहीं कर पाए और उसी का असर अब उनके बयानों में भी झलकने लगा है। akhilesh yadav को भी ये लगने लगा है कि उनके तीसरे कैंडिडेट का जीतना अब मुश्किल है। अखिलेश ने कहा कि हर किसी में सरकार के खिलाफ खड़े होने का साहस नहीं होता, बीजेपी जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपनाएगी। अखिलेश ने क्रॉस वोटिंग करने वाले विधायकों पर कार्रवाई की भी बात कही है।
जिन परिस्थितियों में चुनाव हो रहा है, हर एक में साहस नहीं होता है जो सरकार के खिलाफ खड़ा हो जाए। सरकार के खिलाफ खड़े होने में साहस चाहिए और दबाव तो हर एक पे बनाया जाता है। ये बात कौन नहीं जानता है कि भारतीय जनता पार्टी जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपनाएगी। जिस भारतीय जनता पार्टी ने चंडीगढ़ में बेईमानी की हो, बैलेट से जब वोट पड़ा जीतने के लिए उन बैलेटों को किस तरीके से बिगाड़ा गया, किस तरीके से वोट अब खराब किया गया और अधिकारी के माध्यम से, उस समय अगर सीसीटीवी ना होता और बैलेट से वोट ना पड़ा होता तो शायद भारतीय जनता पार्टी को इस तरह से बदनाम होते हुए नहीं कोई देख पाता। जहां तक यूपी का सवाल है, राज्यसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने सब कुछ किया है वोट लेने के लिए और जो लोग गए हैं उनमें साहस नहीं रहा होगा सरकार के खिलाफ खड़ा होने में।
देखिए, कार्रवाई निश्चित होगी, क्योंकि पार्टी के जितने भी हमारे साथी हैं उनका मानना है कि ऐसे लोगों को दूर कर दीजिए। कोई क्यों चला गया, किसी को सिक्योरिटी की जरूरत रही होगी, किसी को धमकाया गया होगा कि आपके मुकदमे पुराने हैं, आपका इतना रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, आपको ये लाभ दे दिया जाएगा। सुनने में तो बहुत कुछ चीज़ें आ रही हैं, सुनने में तो पैकेज के बारे में भी आ रही हैं, वो बात समझ में नहीं आ रही कि वो पैकेज छोटा था कि पैकेज बड़ा था।
तो akhilesh yadav चंडीगढ़ का एग्जाम्पल दे रहे हैं, akhilesh yadav भारतीय जनता पार्टी पर पूरा ठीकरा फोड़ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये तो भारतीय जनता पार्टी की रणनीति है, उसे किसी भी सूरत हाल में चुनाव जीतना होता है। लेकिन akhilesh yadav ये नहीं बता पा रहे कि मनोज पांडे इस तरीके एक बड़े नेता अगर उनको छोड़ रहे हैं तो इसके पीछे की वजह क्या हो सकती है। देवेंद्र, भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें तो ये तो तय है कि एक स्ट्रांग रणनीति भारतीय जनता पार्टी ने बनाई और उसका रिफ्लेक्शन अभी फिलहाल हमें सदन के अंदर देखने को मिल रहा है। यूपी से लेकर दिल्ली तक कैसे उत्तर प्रदेश के राज्यसभा चुनाव को मैनेज किया भारतीय जनता पार्टी ने, ये जरा समझाइए।
जैसे रणनीति के एक हिस्से के तौर पे आप देखें और आप इसको जब धारा 370 कश्मीर से हटाया गया था तो उस समय की रणनीति को देखें तो आपको वही रिफ्लेक्शन दिखेगा। जैसे उस समय राज्यसभा में तब के कांग्रेस पार्टी के संसदीय दल के चीफ व्हिप थे भुवनेश्वर कलिता। जब कांग्रेस पार्टी के कुछ सांसदों से बीजेपी के सोर्सेज ने ये अप्रोच किया कि आपको राष्ट्रहित में एक बिल आ रहा है उसके समर्थन में वोट करना है, तो उन्होंने अपनी चिंता जताई थी कि उनकी सदस्यता खतरे में पड़ सकती है और सदस्यता चली जाएगी क्योंकि पार्टी व्हिप लागू कर रही है। और वहां पर तब बीजेपी ने अख्तियार, ये रणनीति अख्तियार की कि अगर चीफ व्हिप का ही इस्तीफा करा दिया जाए तो जब व्हिप ही नहीं रहा तो फिर व्हिप लागू कहां से होगा। और उस लिहाज से भुवनेश्वर कलिता ने आखिरी समय में इस्तीफा दिया था। सेम डे जिस दिन वो बिल संसद में आ रहा था उस दिन सुबह सुबह साढ़े सात बजे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जो कि राज्यसभा के चेयरमैन भी थे तब उनको इस्तीफा दिया और फिर हाउस में उस बात का ऐलान किया। यहाँ भी आप देखें तो वैसी ही चीज़ की गई है। और हालांकि आप देखें तो राज्यसभा के चुनाव में दल बदल अयोग्यता कानून ये लागू नहीं होता है, फिर भी बहुत सारे विधायकों को ये भ्रम होता है क्योंकि व्हिप जारी कर दिया दिया जाता है। जैसे हिमाचल प्रदेश में भी आपने देखा कि बीजेपी ने शिकायत की बाकायदा चुनाव आयोग से कि कांग्रेस पार्टी कैसे व्हिप जारी कर सकती है। तो दल बदल अयोग्यता का कानून राज्यसभा के चुनाव में विधायकों के ऊपर लागू नहीं होता, बावजूद इसके वो डर ना जाएं इस लिहाज से जो वहाँ पे चीफ व्हिप थे उनको अपने पाले में लिया गया। दूसरी तरफ जैसा कि पहले मैंने आपको बताया था कि टॉप लीडर्स ने, लीडरशिप ने जब ये तय किया था कि हमें आठवीं सीट के लिए जाना है तो उस दिन ये निर्देश दे दिया गया था कि फर्स्ट प्रेफरेंशियल वोट के आधार पर ही ये नतीजे आ जाने चाहिए। हालांकि 8 वोट का जुगाड़ करना था, उस लिहाज से आप देखें तो समाजवादी पार्टी के लिए ज़्यादा आसान काम था वोटों का जुगाड़ करना, लेकिन वो नहीं कर पाए और बीजेपी ने बहुत एग्रेसिवली उस रणनीति को अख्तियार किया। और जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि सुरेश खन्ना और खुद मुख्यमंत्री yogi adityanath, इन लोगों ने ओवरऑल सुपरविजन किया और हर एक विधायक को चिन्हित करके उनके ऊपर दो दो विधायकों को लगाया गया। इसमें कोई दो राय नहीं कि akhilesh yadav ने जो कुछ कहा, ऐसी चीज़ें, ऐसा दल बदल होता है, ऐसा पाला बदल होता है, ऐसे क्रॉस वोटिंग होती है, इसके पीछे ऑफर ही होते हैं और ये निश्चित तौर पे आप कह सकती है कि शर्मनाक है। बावजूद इसके अगर आप उस तरह के चुनाव में हैं तो आपको वहाँ पर अपने कुनबे को कम से कम संभाल कर रखना चाहिए और वहाँ पर akhilesh yadav बुरी तरह से असफल नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल, ये बड़ा सेटबैक है और वो भी तब देवेंद्र जब लोकसभा चुनाव बेहद नजदीक आ चुके हैं। ऐसे में कार्यकर्ताओं को क्या akhilesh yadav मैसेज देंगे, ये भी एक बड़ा सवाल है। देखिए, पल्लवी पटेल भी नाराज चल रही हैं और पल्लवी पटेल भी बीजेपी के पक्ष में वोट कर सकती हैं। सूत्रों के मुताबिक पल्लवी पटेल और akhilesh yadav के बीच राज्यसभा चुनाव में वोट डालने को लेकर तल्खी बढ़ गई है। अखिलेश और पल्लवी के बीच में फोन पर जोरदार बहस हुई है। कहा सुनी के बाद akhilesh yadav ने पल्लवी पटेल से कहा कि आपका वो हमें नहीं चाहिए, यानी आपका वोट हमें नहीं चाहिए। पल्लवी पटेल की अगर हम बात कर लें तो पल्लवी पटेल फिलहाल सिराथू से समाजवादी पार्टी के टिकट पर विधायक चुनकर आई थी और उन्होंने जब 3 कैंडिडेट का ऐलान कर दिया गया था समाजवादी पार्टी की तरफ से राज्यसभा को लेकर, तभी अपनी नाराजगी जाहिर की थी और ये कहा था कि इसमें पीडीए का फॉर्मूला नहीं झलक रहा है, इसीलिए वोटिंग से वो दूरी बनाएंगी। हालांकि तब ये समझा जा रहा था कि akhilesh yadav उन्हें मना लेंगे, लेकिन फिलहाल ये तल्खी बढ़ गई है। दरअसल जया बच्चन की उम्मीदवारी से पल्लवी पटेल नाराज थी। अखिलेश के साथ फोन पर उनकी जोरदार बहस हुई है क्योंकि उनसे बातचीत करने की कोशिश की गई। ये एक वोट भी अब समाजवादी पार्टी के साथ नहीं है पल्लवी पटेल का, ये तो अब तय हो गया है, क्योंकि आखिरी वक्त तक जो akhilesh yadav कोशिश कर रहे थे कि पल्लवी पटेल को मनाया जाए, वो कोशिश उनकी नाकाम साबित हुई। नतीजतन पल्लवी पटेल और akhilesh yadav के बीच में तीखी बहस भी हो गई। पल्लवी पटेल कौशाम्बी के सिराथू से समाजवादी पार्टी के टिकट पर, समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर चुनकर आई थी। अब देखिए, वो विधायक जो फिलहाल समाजवादी पार्टी का समीकरण बिगाड़ रहे हैं, आपके सामने रख रहे हैं। 8 वोट है और इन 8 वोटों की जरूरत भारतीय जनता पार्टी को थी अपने 8वें कैंडिडेट को जिताने के लिए। राकेश पांडे जलालपुर से एमएलए हैं, अभय सिंह गोसाईगंज से एमएलए हैं, राकेश सिंह गौरीगंज से विधायक हैं, मनोज पांडे रायबरेली के ऊंचाहार से विधायक हैं, विनोद चतुर्वेदी कालपी से एमएलए हैं, महाराजी प्रजापति अमेठी से एमएलए हैं जो पहुंची नहीं है, पूजा पाल चायल से एमएलए हैं और पल्लवी पटेल सिराथू से एमएलए हैं। और ये आठों के आठों जो विधायक हैं ये समाजवादी पार्टी का समीकरण बिगाड़ रहे हैं। अब राकेश प्रताप सिंह की बात आइए कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि राकेश प्रताप सिंह क्यों नाराज है। स्वामी प्रसाद मौर्य प्रकरण से खफा थे, सनातन के खिलाफ बयानबाजी से राकेश प्रताप सिंह खफा रहे। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में जाने का समर्थन इन्होंने किया था, यानी कि राम मंदिर एक मुद्दा ऐसा रहा जिसने विपक्ष के नेताओं को भी तोड़ दिया, विपक्ष के नेताओं को भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में आकर खड़ा होना पड़ा। फिलहाल ये जरूरी इसलिए है बीजेपी के लिए क्योंकि ये अमेठी को साधने वाला चेहरा है। अमेठी के गौरीगंज से राकेश प्रताप सिंह विधायक हैं और इनकी नाराजगी जो थी वो सनातन को लेकर जिस तरीके के बयान स्वामी प्रसाद मौर्य दे रहे थे उसको लेकर राकेश प्रताप सिंह की नाराजगी थी और इसीलिए अब वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट कर रहे हैं, यानी कि क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं, इसे अब समझा जा सकता है। और ये वो चेहरा है जो समाजवादी पार्टी का खेल बिगाड़ रहे हैं, यानी कि समाजवादी पार्टी जो अपने तीसरे कैंडिडेट को जिताने की बात कर रही थी वो अब जीतता हुआ नजर नहीं आ रहा है। एक और चेहरा है राकेश पांडे, बाहुबली नेता पवन पांडे के बड़े भाई हैं राकेश पांडे। बेटे रितेश पांडे बीएसपी छोड़कर बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। रितेश पांडे ने बीएसपी को छोड़ा, वो विधायक थे बीएसपी के और वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। अंबेडकर अंबेडकर नगर की जलालपुर सीट से ये विधायक चुनकर आए हैं और ये भी फिलहाल क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं, ऐसा साफ तौर पर समझ में आ रहा है। अभय सिंह, ये अयोध्या के गोसाईगंज से बाहुबली विधायक हैं, कभी मुख्तार अंसारी के बेहद करीबी अभय सिंह रहे हैं और बुलडोजर एक्शन का डर शायद इन्हें सता रहा है। जो जो बात akhilesh yadav कह रहे थे कि डराकर या ऑफर देकर उनके विधायकों को तोड़ा जा रहा है, तो अभय सिंह को लेकर ये बात जरूर समझ में आ सकती है क्योंकि ये मुख्तार अंसारी के बेहद करीबी हैं और जिस तरीके से माफियाओं पर, उनके करीबियों की अवैध संपत्ति पर बुलडोजर चलता है, तो क्या बुलडोजर एक्शन का डर अभय सिंह को समाजवादी पार्टी के साथ खड़े नहीं होने दिया और इसीलिए वो क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं और इसीलिए समाजवादी पार्टी का ठीक लोकसभा चुनाव से पहले राज्यसभा में ही खेला हो रहा है।